हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने किचन में। आज मैं आपके लिए लाई हूँ chocolate cake की रेसिपी। यह बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है और हम इसे बिना ओवन, बिना अंडे के बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए, मैंने इस कटोरी के नाप से डेढ़ कटोरी मैदा लिया है, एक कप दूध, आधा कप रिफाइंड ऑयल, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक टीस्पून बेकिंग सोडा, दो बड़े चम्मच कोको पाउडर और एक कटोरी चीनी का पाउडर। मैंने चीनी को पीस के पाउडर कर लिया है। मैंने एक छलनी ली है, उसमें मैं सबसे पहले मैदा छान लूँगी। सारी सामग्रियों को हमें इस तरह से ही छान के लेना है, क्योंकि ऐसा करने से हमारा केक बहुत ही स्पंजी और फूल के तैयार होगा। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर को भी हमें छान के ही लेना है। मैदे को मैंने छान लिया है, अब मैं चीनी पाउडर को भी छान कर लूँगी और कोको पाउडर को भी ऐसे ही छान कर लेंगी। मैंने इस तरह का एक बर्तन ले लिया है। अब मैं इसके चारों तरफ अच्छे से तेल लगा लूँगी। हमें इस पे अच्छे से ऑयल लगाना है ताकि हमारा केक कहीं भी चिपक ना जाए। मैंने अच्छे से तेल लगा लिया है। अब इस पे मैं थोड़ा सा मैदा डाल दूँगी। इस तरह से मैदा डालना है। अब हम इस तरह का एक बर्तन लेंगे, इसमें एक कटोरी के करीब नमक डालकर इस तरह का एक स्टैंड रख देंगे। अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो कटोरी को उल्टा कर कर भी रख सकते हैं। इसको पाँच मिनट गर्म होने के लिए ढककर रख देते हैं। अब इन सभी सूखी सामग्रियों को हम अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हमें उतना दूध डालना है जितने में इसका एक स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो जाए। देखिए हमारा बैटर मिक्स हो गया है। अब हम इसमें चार चम्मच तेल डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। केक के बैटर को हमें धीरे-धीरे मिक्स करना है। देखिए हमें ऐसा बैटर बनाकर तैयार करना है। अब हम इस बैटर को जिस बर्तन में हमने तेल और मैदा लगाया था उसमें डाल देंगे।
और इस तरह से इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। अब हम इसे स्टैंड के ऊपर रख देंगे। अब इसे ढककर अच्छे से बेक होने के लिए छोड़ देते हैं। मेरे केक को कम से कम 45 मिनट लगे हैं बेक होने के लिए और हम इसे लो फ्लेम पर ही बेक करेंगे। देखिए 45 मिनट हो गई है। अब हम अपने केक को चेक कर लेते हैं। मैं फोक की सहायता से इसको चेक करूंगी। ये देखिए हमारा फोक एकदम साफ निकला है। इसका मतलब हमारा केक अच्छे से पका हुआ है। अब हम इस केक को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तुरंत बाहर नहीं निकालेंगे, क्योंकि तुरंत अगर बाहर निकाल दिया तो हमारा केक नीचे से टूट जाएगा। पंद्रह मिनट हो गई है, हमारा केक अच्छे से ठंडा हो गया है। अब चाकू की सहायता से साइड साइड से इसको हटाकर बाहर निकाल लेते हैं। अब हम इसे उल्टा करके बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा केक कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है और ये आसानी से बाहर आ गया है। अब हम इसे काट कर ऊपर से लेवल कर लेंगे। अब मैं इसे बीच से भी काट लेती हूँ। आप इसे चाकू की सहायता से भी काट सकते हैं, लेकिन मैंने इसे चाकू और धागे दोनों की सहायता से काटा है। मैंने थोड़ा सा इसको चाकू से काट के उसके बीच में धागा घुसा के उसको खींच दिया है, जिससे ये एकदम बराबर कट गया है। अब हम इस तरह से एक बर्तन लेंगे, उसमें एक गिलास के करीब पानी डालेंगे और इसके ऊपर दूसरा बर्तन रख के उसमें chocolate डाल देंगे और इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। ये मैंने डार्क कंपाउंड chocolate ली है, इसको चलाते हुए अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। ये मेल्ट होने लगी है। इसी में हम अब डालेंगे तीन बड़े चम्मच क्रीम। यहाँ मैंने अमूल क्रीम का इस्तेमाल किया है। इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। इसमें अब मैं डालूंगी एक कटोरी चीनी का पाउडर।
डार्क chocolate थोड़ी कड़वी होती है, इसलिए इसमें चीनी ज़्यादा डलेगी। अब हम इस सबको भी मिक्स कर लेते हैं। इसमें मैंने थोड़ी सी क्रीम और डाल दी है। अब हमारी chocolate बनकर तैयार है। ये मैंने एक कटोरी व्हिप्ड क्रीम ली है, इसमें एक चम्मच कोको पाउडर डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं शुगर सिरप तैयार करूँगी। इसके लिए मैं दो चम्मच चीनी का पाउडर लूँगी और उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसको अच्छे से घोल लूँगी। देखिए हमारा शुगर सिरप तैयार है। अब मैं केक के दोनों साइड अच्छे से शुगर सिरप डाल दूँगी। जो मैंने पहले चोको व्हिप्ड क्रीम बनाई थी, अब मैं उसको इस पे लगा दूँगी। ये देखिए मैंने चारों तरफ अच्छे से फैला कर इसको लगा दिया है। अब हम इसके ऊपर दूसरी लेयर लगा देंगे। अब हम इसके ऊपर जो हमने chocolate मेल्ट की थी वो लगा देंगे। चारों तरफ इसे अच्छे से फैला कर लगा देंगे। ये मैंने अच्छे से chocolate लगा दी है। अब मैं इसे चोको चिप्स से गार्निश करूँगी। देखिए मैंने अच्छे से इस पे चोको चिप्स लगा दिए हैं और जो मैंने दो घर पे फूल बनाए थे वो भी इस पे लगा दिए हैं। ये हमारा केक बन करके तैयार है। अभी मैं आपको इसको काट के दिखाती हूँ। हमारा केक एकदम सॉफ्ट, स्पंजी और जालीदार बनकर तैयार हुआ है। मैंने इसे डेकोरेट किया है। आप चाहे तो बिना इसे डेकोरेट किए भी खा सकते हैं, ये तब भी बहुत टेस्टी लगेगा। यह केक बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.